हेलो दोस्तों, मैं हूं आरती और आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे sanskriti ias के चैनल पर। तो मैं आपके सामने फिर से हाजिर हूं एक बहुत ज़्यादा चर्चित टॉपिक को लेकर के। I hope आपने ये पढ़ा ही होगा। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान के साथ अभी कुछ रिश्ते हमारे अच्छे हो ही रहे हैं। आपने देखा हमारे विदेश मंत्री जो है वहाँ पर जाकर के आए हुए हैं। उसके बाद जो है कुछ चीज़ें जो है चर्चा में आ रही है। उसका सबसे बड़ा एक मुद्दा यहाँ पे ये है कि Kartarpur Sahib Corridor पर जो है 5 साल के लिए जो है एग्रीमेंट जो है बढ़ाया गया है। इसके पहले आपको पता होगा 2018-19 में जो एग्रीमेंट किया गया था। तो यहाँ पे एक नियम कानून ये है कि ख़त्म होने से या मतलब जब भी आप ख़त्म करना चाहते हैं एग्रीमेंट तो उसको उसके एक महीने पहले आपको जो है जानकारी देनी होगी। ख़त्म होने ही वाला था कि इसको जो है फिर से 5 साल के लिए बढ़ा दिया गया है। तो जो भी सिख समुदाय से बिलोंग करते हैं, आपको पता है कि वो जो है वहाँ पर जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो है जो गुरुद्वारा स्थापित किया गया है गुरु नानक जी के द्वारा वहाँ पे स्थापित किया गया था और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंट भी माना जाता है, क्योंकि आपको पता है भारत और पाकिस्तान विभाजन के बाद जो है पाकिस्तान जो पंजाब हमारा पोर्शन, पंजाब हमारा जो पार्ट हो जाता है उसके दो पार्ट हो गए थे, एक भारत में है और एक जो है पाकिस्तान के पास है। तो यहाँ पे दो गुरुद्वारों को आपस में जोड़ने वाला जो है कॉरिडोर जो है उसमें फिर से जो है 5 साल के लिए एग्रीमेंट को बढ़ाया गया है। तो यहाँ पे हम बहुत सारे पॉइंट्स को बहुत अच्छे से देखेंगे। तो यहाँ पे चर्चा के जो बिंदु हैं उनको देखते हैं कि पहले चर्चा में क्या रहा है। तो है भारतीय विदेश मंत्रालय ने एक बयान में कहा है कि भारत और पाकिस्तान ने Kartarpur Sahib Corridor पर अपने समझौते की वैधता 5 साल के लिए बढ़ा दी है। अभी हाल ही में हमारे विदेश मंत्री वहाँ गए थे, उसके बाद जो है ये चीज़ें निकल कर सामने आ रही हैं। अब अगर एक बार मैप में हम देखें कि भाई मैप में कहाँ पर है, तो देखो यहाँ पे एक है डेरा बाबा नानक, एक ही हमारा गुरुद्वारा है, और यहाँ पे है जो करतार साहब, यहाँ पे गुरुद्वारा। इन दोनों को कनेक्ट करने वाला जो ये कॉरिडोर है, इसकी वजह से ये महत्वपूर्ण हो जाता है। और भी चीज़ों पर चर्चा करेंगे। एक $20 का चार्ज लगता है जो हमारे सिख समुदाय के लोग वहाँ पर जाते हैं, उन पर $20 का जो है चार्ज लगता है। उसको लेकर भी बात की गई है कि जो धर्म से संबंधित अगर कोई यात्रा करने जा रहा है तो उस पर जो है एक तरीके से फाइनेंशियल बर्डन नहीं होना चाहिए अगर कोई तीर्थ स्थल पर जा रहा है। तो इसको भी लेकर के हम बात करने वाले हैं यहाँ पर। तो कुछ अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं पर एक बार नज़र डाल लेते हैं। क्या लिखा है, Kartarpur Sahib Corridor के लिए 24 अक्टूबर 2019 को समझौता हुआ था। ठीक है, 2019 को समझौता हुआ था। ये कॉरिडोर जो है 2019 में बना है, लेकिन गुरुद्वारा जो है बहुत पहले से है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। कुछ कुछ के दिमाग में चलने लगेगा कि गुरुद्वारा ही अभी बना, नहीं, गुरुद्वारा बहुत टाइम से है वहाँ पर। इसके तहत भारतीय तीर्थयात्रियों को पाकिस्तान के नारोवाल, ये जगह का नाम है, नारोवाल में स्थित ऐतिहासिक गुरुद्वारे तक वीज़ा मुफ्त पहुंच की सुविधा दी गई। मतलब क्या है, यहाँ जाने के लिए आपको कोई वीज़ा वगैरह नहीं लेना पड़ेगा। जैसे होता है ना, हम कभी दूसरे देश की सीमा को पार करते हैं तो वीज़ा चाहिए होता है। सीमा पार करके तो जा रहे हैं पाकिस्तान में, लेकिन आपको वीज़ा नहीं चाहिए होगा क्योंकि यह एक धार्मिक यात्रा है, ठीक है। उसके बाद लिखा है पाकिस्तान में मौजूद यह गुरुद्वारा सिखों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव अपनी ज़िंदगी के 18 साल यहीं बिताए थे। महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि सिख धर्म के जो पहले गुरु माने जाते हैं गुरु नानक जी हैं, उनके लिए कहा जाता है कि अपने जीवन के सबसे ज़्यादा और अंतिम साल 18 साल लगभग वो जो है वो यहीं पर रहे हैं। पहले तो विभाजित था नहीं भारत, भारत और पाकिस्तान एक ही एक तरीके से माने थे, उसके बाद विभाजित हुआ है तो जो गुरुद्वारा है वो उधर चला गया, लेकिन जो है धर्म को मानने वाले लोगों की आस्थाएं तो जुड़ी हुई है ना, इसलिए क्या किया गया, इसको स्टार्ट किया गया था। अब यहाँ पे वही है कि खास क्यों है, आपको बता ही दिया कि लगभग 17 साल 5 महीने 9 दिन, तो आप 18 साल मानकर चल सकते हो क्योंकि वहाँ पर महीने साल और हफ्ते नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। तो 18 साल वहाँ पर रहे थे और जीवन के आखिरी दिन, जैसे होता है ना, आप बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ते हो तो वहाँ पे होता है कि जो है बुद्ध जो है अपने जीवन के अंतिम समय पर कहाँ थे, उनकी मृत्यु कहाँ हुई थी, सबसे ज़्यादा समय व्यतीत कहाँ किया था, तो वैसा ही कुछ यहाँ पे जानकारी हमारे लिए ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ से अगर बात करें कि कितने किलोमीटर दूर है, भारतीय सीमा से 7 किलोमीटर दूर है। अगर भारतीय सीमा यहाँ देखें तो 7 किलोमीटर दूर यहाँ पर आपको जो ये गुरुद्वारा है ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब कुछ और भी चीज़ें हैं गुरुद्वारे से संबंधित ही हैं। क्या लिखा हुआ है, गुरु नानक देव की 550वीं जयंती के अवसर पर kartarpur corridor का निर्माण पूरा हुआ था। जब 550वीं जयंती मनाई गई थी तब यहाँ पर इसका निर्माण कार्य पूरा किया गया था। फिर लिखा है गुरुद्वारा करतारपुर साहिब की स्थापना पहले सिख गुरु, आपको पता ही है, 1522 में की गई थी। जैसे आपको मैंने बोला कि ऐसा नहीं कि पहली बार स्थापित किया गया था, ठीक है, बहुत पुराना है ये। 1999 में भारतीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री जो उस समय के थे नवाज शरीफ ने इस गलियारे का प्रस्ताव रखा था। 1999 में ये प्रस्ताव रखा गया था। उसके बाद जो विकास इसकी यात्रा रही है, फिर क्या है, 2018 में पाकिस्तान सरकार ने गलियारे के निर्माण को मंजूरी दी। 18 साल 19 साल लग गए इसको मंजूरी मिलने में। यही होता है जब आप किसी ऐसे देश के साथ डील कर रहे हो ना जो आपकी किसी बात से सहमत नहीं होना चाहता है, तो समय लगता है। अब सोचो अगर हम किसी दूसरे देश के साथ कोई व्यापारिक संधि कर रहे होते, सांस्कृतिक संधि कर रहे होते, या कुछ भी ऐसी संधि हो रही होती, इतना टाइम तो नहीं लगता है। 1 साल लगता है, 2 साल लगता है, 3 साल, 18 साल या 19 साल लग गए इस संधि को या इस समझौते को होने में।
26 नवंबर 2018, देखो कहीं कहीं पर ना ये 2019 भी लिखा है, कहीं पर 2018 लिखा है। जैसे एक न्यूज़पेपर में मैंने देखा है 2019 लिखा है, दूसरे न्यूज़पेपर में 18 लिखा है, PIB के साइट पर कुछ और लिखा है, और भी अलग अलग साइट्स हैं तो कुछ और लिखा है, लेकिन आप याद रखिए 2018-19 मान के चलिएगा, ठीक है। कुछ भी आता है आप उसको मार्क कर सकते हो। भारतीय उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने कॉरिडोर की आधारशिला रखी, मतलब होता पहली जो नींव भरी होती है, तो जो पहली ईंट रखते हैं ना, आधारशिला वही होती है, ठीक है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने इसका शिलान्यास किया था। यह गलियारा भारत में डेरा बाबा नानक को पाकिस्तान में करतारपुर साहिब से जोड़ता है। डेरा बाबा नानक और क्या है, करतारपुर साहिब, ये दोनों ही गुरुद्वारे हैं, ठीक है। अब क्या था, जैसे अभी आप देखो, अगर आप पंजाब में चले जाओ तो अलग अलग गुरुद्वारे, एक गुरुद्वारा यहाँ है, एक गुरुद्वारा वहाँ है, ठीक है, अलग अलग गुरुद्वारे हैं यहाँ पर। अब क्या है, विभाजित हो जाए जो पंजाब है दो पोर्शन में, तो आधे गुरुद्वारे यहाँ पे आ गए और मान लो कि यहाँ गुरुद्वारे आ गए, तो ये इम्पोर्टेंट गुरुद्वारा था यहाँ पे करतारपुर साहिब, ये चला गया दूसरे पोर्शन में पाकिस्तान के पास। तो यहाँ पे बोला रहा है कि भाई ये हमारा, मान लीजिए ये डेरा बाबा नानक गुरुद्वारा है और ये जो है करतारपुर, इन दोनों को जोड़ने का ही काम करता है जो कॉरिडोर है, ठीक है। डेरा बाबा नानक पंजाब के गुरदासपुर जिले में स्थित है, जिसकी हमने बात की अभी। गुरु नानक के अनुयायियों ने इस शहर को बनाया और उन्होंने अपने गुरु के नाम पर ही इसका नाम डेरा बाबा नानक रखा था, ठीक है। इस शहर को बसाया, उनके नाम पर ही इसको रखा गया है। डेरा बाबा नानक भारत पाकिस्तान सीमा से 1 किलोमीटर की दूरी पर और रावी नदी के पूर्वी किनारे पर स्थित है। अब आपसे पूछा जाए कि डेरा बाबा नानक जो गुरुद्वारा है, ये जगह है, ये जो है कहाँ है, कैसे है, तो भारत पाकिस्तान सीमा से 1 किलोमीटर की दूरी पर और रावी नदी के पूर्वी तट पर स्थित है। अब बताओ, रावी नदी के पूर्वी तट पर स्थित है तो भारत में होगी कि पाकिस्तान में होगी, ये कमेंट करके आप बताइएगा, ठीक है। नदी के पश्चिम की ओर पाकिस्तान में करतारपुर शहर है, लिखा है। अगला आपका जवाब मिल गया। देखो जो हमारी नदियां हैं ना, हिमाचल की नदियां हैं, जो आप जम्मू कश्मीर की नदियां, आप ऊपर जाएंगे पंजाब की नदियां, तो ऐसे बह रही हैं ऊपर से नीचे। तो पूर्वी किनारे पे ज़्यादातर हमारे भारतीय राज्य हैं, भारतीय ज़िले हैं, और पश्चिमी किनारे पे या पश्चिमी तरफ जाएंगे तो आप पाकिस्तान की तरफ चले जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर यही लिखा हुआ है कि नदी के पश्चिम की ओर पाकिस्तान का करतारपुर है और पूर्वी तरफ क्या है, डेरा बाबा नानक शहर है, ठीक है, जहाँ पे ये गुरुद्वारा हमारा है। ये यहाँ तक हो गया। अब मैं अगर बात करूं कि जो अभी न्यूज़ चल रही है चर्चा में, उसमें और भी किन मुद्दों पर बात की गई है। जैसे ये जो कॉरिडोर है उसको तो खोला ही गया है 5 साल के लिए। साथ में आपको मैंने बताया कि जो हमारे जो मतलब सिख धर्म से संबंधित लोग हैं, जब वहाँ पर ट्रैवल करते हैं तो उन पर जो है $20 का चार्ज लगाया जाता है एक तरीके से, ठीक है। तो हमारे विदेश मंत्री गए हैं, उन्होंने उस मुद्दे पर भी बात की है कि भाई ये जो है चार्ज आपको हटाना चाहिए। अभी तक हटाया नहीं गया और ये पहली बार नहीं है, इसके पहले भी बहुत बार इस मुद्दे पर चर्चा की जा चुकी है, लेकिन इसका भी कोई रिजल्ट हमारे सामने नहीं आया। तो हो सकता है कि आगे आए, क्योंकि हमारे रिश्ते जो हैं पाकिस्तान के साथ सुधरते दिखाई दे रहे हैं। अभी आपने देखा ही होगा हमारे विदेश मंत्री जब वहाँ पे गए थे तो जो काला चश्मा लगा के जब उन्होंने वॉक की तो वो अपने आप में वायरल वीडियो के रूप में सब जगह सामने आ रहा था, ठीक है। तो ये हमारा टॉपिक हो गया। इसमें हमने क्या देख लिया, इसमें हमने देख लिया kartarpur corridor क्या है, क्यों है, कैसे है, ठीक है, ये भी देख लिया है। साथ में हमने देख लिया उसकी लोकेशन देख ली है, गुरुद्वारा कौन सा है, कहाँ पर है, क्यों इम्पोर्टेंट है, ये भी हमने देख लिया है कि हम उसको इतना महत्व क्यों दे रहे हैं, क्योंकि इतनी बड़ी कम्युनिटी है जो उसको एक तरीके से देख रही है, ठीक है। और भी संबंधित जो गुरुद्वारा है, जिसके गुरुद्वारे के बारे में हमने पढ़ा है, इसके बारे में ये भी बोला जाता है कि बहुत सारे जो हैं फॉरेनर्स हैं, जैसे कनाडा में रहते हैं तो सिख धर्म से संबंधित लोग ज़्यादातर वहाँ पर रहते हैं, तो वो डोनेशन देते रहते हैं। और जो है गुरुद्वारे के बाहर लगभग 100 एकड़ में एक पवित्र बाग भी बनाया गया, उसके लिए भी पैसे वहीं से आए थे। और जो है मरम्मत वगैरह टाइम टू टाइम होती रहती है, कभी जो है पाकिस्तान सरकार के द्वारा की जाती है, कभी जो है हमारी जो भारतीय सरकार है वो भी मदद करती दिखाई देती है, ठीक है। तो ये टॉपिक हमारा हो गया यहाँ पे कंप्लीट। अब हम मिलेंगे हमारे अगले टॉपिक में, जो चर्चा का विषय बना होगा आज के लिए, उसको हम अगली क्लास में पढ़ रहे होंगे। तब तक जो है हमसे जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और आने वाले सारे वीडियोज़ आपको टाइम से मिले इसके लिए बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। Have a good day, thank you.